Coming to the tenth part of this chapter, now let's study about the anomalous behaviour of the beryllium. Beryllium first member of the होता है ग्रुप सेकंड मेटल का, और बेरिलियम एनोमेलस बिहेवियर शो करता है अगर इसकी कंपैरिजन करी जाती है मैग्नीशियम से या फिर रेस्ट ऑफ द मेंबर से। ठीक है, तो क्या कर रहा है ये, कुछ ऐसी प्रॉपर्टीज़ शो करता है जो बाकी अदर मेंबर्स से डिफ़र होती है। फर्दर ये क्या करता है, डायगोनल रिलेशनशिप शो करता है एल्युमिनियम के साथ, जिसको भी डिस्कस कर लेंगे। बेरिलियम के अंदर क्या हो, बेरिलियम का साइज़ की बात करें तो ये एक्सेप्शनली स्मॉल एटॉमिक साइज़ होता है, इसका आयनिक साइज़ भी छोटा होता है और इस वजह से ये कंपेयर जो इसकी प्रॉपर्टीज़ होती है वो कंपेयर कंपेयर नहीं करती है well with other member of the group and does not compare well with other members of the group. High ionization enthalpy और स्मॉल साइज़ होने की वजह से ये ऐसे कंपाउंड्स का फॉर्मेशन करता है जो लार्जली कोवेलेंट होते हैं और आसानी से हाइड्रोलाइज हो जाते हैं। लार्जली कोवेलेंट का लार्जली कोवेलेंट होने की वजह से इसके कंपाउंड्स आसानी से हाइड्रोलाइज हो जाते हैं। हाइड्रोलिसिस के बारे में आपने पढ़ा होगा क्या क्या कंडीशंस होती हैं, तो उसमें से एक ये भी होती है कि कंपाउंड कोवेलेंट होना चाहिए तभी हाइड्रोलाइज हो, कंपाउंड हाइड्रोलाइसिस हो सकता है, हाइड्रोलाइज हो सकता है। बेरिलियम की कोऑर्डिनेशन की बात करें तो कोऑर्डिनेशन नंबर चार से ज़्यादा ये एग्जिबिट नहीं करता है क्योंकि इसके वैलेंस शेल में सिर्फ चार ऑर्बिटल अवेलेबल है, जिस वजह से इसकी कोऑर्डिनेशन सिर्फ फोर फोर कोऑर्डिनेशन नंबर तक ही लिमिट है। रिमेनिंग मेंबर इस ग्रुप के कोऑर्डिनेशन नंबर छः से ज़्यादा हो सकते हैं क्योंकि उनके पास क्या है, डी ऑर्बिटल अवेलेबल है। ऑक्साइड और हाइड्रोक्साइड बेरिलियम के कैसे होते हैं, एम्फोटेरिक होते हैं। ये भी एक एक्सेप्शनल बिहेवियर शो करता है बेरिलियम, क्योंकि बाकी अदर ऑक्साइड और हाइड्रोक्साइड मेटल के कुछ ऐसी एम्फोटेरिक नेचर नहीं शो करते, बल्कि कैसे होते हैं, जैसे कैल्शियम ऑक्साइड हुआ, उसके हाइड्रोक्साइड हुआ, या फिर बाकी जितने भी एलिमेंट प्रेजेंट है वो सब कैसे कैसे होते हैं, बेसिक होते हैं। लेकिन बेरिलियम कैसा शो कर रहा है, एम्फोटेरिक नेचर शो कर रहा है। ठीक, ये बात हुई बेरिलियम के एनोमलियस बिहेवियर की। अब बात करते हैं हम डायगोनल रिलेशनशिप बेरिलियम और एल्यूमिनियम के बीच में। तो ionic radius barium plus two ion की एस्टिमेटेड होती है लगभग thirty one picometre. Charge upon radius ratio nearly same होता है जैसे एल्यूमिनियम प्लस थ्री आयन का होता है। इस तरीके से बेरिलियम रिसेम्बलेंस शो करता है एल्यूमिनियम में काफ़ी तरीके से। कुछ इनमें से सिमिलैरिटीज़ दिखा रखी है, जैसे एल्यूमिनियम की तरह बेरिलियम बेरिलियम भी आसानी से अटैक नहीं किया जा सकता है एसिड के थ्रू, मतलब एसिड आसानी से अटैक नहीं करते हैं बेरिलियम पर बिकॉज ऑफ दी, क्योंकि उसके ऊपर क्या होती है, ऑक्साइड की फिल्म फिल्म प्रेजेंट होती है मेटल की सरफेस के ऊपर। बेरिलियम हाइड्रोक्साइड एल्कली के अंदर डिजॉल्व होकर बेरिलेट आयन बनाता है, जिस तरीके से एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड एल्यूमिनेट आयन का फॉर्मेशन करता है। ठीक है, बेरिलेट आयन बनता है जिस तरीके से एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड एल्यूमिनेट आयन बनाता है, ए एल ओ एच का whole A L O H negative.
क्लोराइड दोनों के ही बेरिलियम के और एल्युमिनियम के किस तरीके के स्ट्रक्चर शो करते हैं। C L minus bridge chloride structure होता है, किस फेस में होता है तो वो वेपर फेस के अंदर, वेपर फेस के अंदर दोनों ही बेरिलियम और एल्युमिनियम के chloride C L minus bridge chloride structure दिखाते हैं वेपर फेस के अंदर। दोनों क्लोराइड सॉल्युबल होते हैं और दोनों के ही क्लोराइड सॉल्युबल होते हैं ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में और स्ट्रॉन्ग लुईस एसिड होते हैं। फ्रीडल क्राफ्ट कैटलिस्ट की तरह इनका काम होता है। बेरिलियम और एल्युमिनियम के अंदर स्ट्रॉन्ग टेंडेंसी होती है कॉम्प्लेक्स फॉर्मेशन की। बेरिलियम और एल्युमिनियम की स्ट्रॉन्ग टेंडेंसी होती है कॉम्प्लेक्स फॉर्मेशन की, जैसे B F four two negative, A L F six three negative. ये क्वेश्चन आया हुआ है कहीं इस पॉइंट से, तो ध्यान रखिएगा। Some important compounds of calcium, कुछ इंपॉर्टेंट कंपाउंड्स के बारे में बात करते हैं तो इंपॉर्टेंट कंपाउंड कैल्शियम के होते हैं जैसे calcium oxide, calcium hydroxide, calcium sulphate, calcium carbonate and cement. ये इंडस्ट्रियल इंपॉर्टेंट कंपाउंड्स होते हैं। लार्ज स्केल प्रिपरेशन इन कंपाउंड्स का अब हम बात करते हैं। जैसे कैल्शियम ऑक्साइड की बात करें, कैल्शियम ऑक्साइड क्या है? Quick lime, quick calcium oxide, quick lime calcium oxide. Okay, इसकी प्रिपरेशन की बात करें तो कमर्शियल स्केल पर इसका प्रिपरेशन होती है लाइम स्टोन को। लाइम स्टोन क्या होता है? कैल्शियम कार्बोनेट। तो कैल्शियम कार्बोनेट को रोटेटरी किल्न में हीट किया जाता है लगभग 107 टू 1270 केल्विन। कैल्शियम कार्बोनेट को हीट करने पर बनता है calcium oxide plus CO two. Carbon dioxide remove कर ली जाती है जैसे ही ये बनती है, जिससे रिएक्शन आसानी से कंप्लीशन तक पहुंच पाए। कार्बन डाइऑक्साइड को रिमूव कर लिया जाता है जैसे ही ये प्रोड्यूस होती है according to the Le Chatelier principle. ठीक है, तो सी ओ टू को रिमूव कर लिया जाता है to complete the reaction, to reaction, reaction to proceed to completion. Calcium oxide white amorphous solid होता है। इसके मेल्टिंग पॉइंट की बात करें तो 2870 केल्विन होता है। एटमॉस्फेयर के एक्सपोजर में आने पर ये मॉइस्चर को और कार्बन डाइऑक्साइड को एब्जॉर्ब करता है। Calcium oxide plus H two gives calcium hydroxide, calcium oxide plus C O two gives calcium carbonate. Limited amount में वाटर की, वाटर में अगर लिमिटेड अमाउंट में ऐड कर दिया जाता है तो इससे क्या होता है, लंप ऑफ लाइम जो है वो ब्रेक हो जाता है और इस प्रोसेस को कहते हैं slaking of lime. Quick lime slaked with soda gives soda lime. Quick lime क्या होता है? कैल्शियम ऑक्साइड होता है और जब ये सोडा, सोडा मतलब एन ए ओ एच, तो क्विक लाइम जब एन ए ओ एच के साथ रिएक्ट करता है तो बनाता है soda lime. And soda lime is responsible for, responsible नहीं, is use for decarboxylation reaction. Soda lime is use for the decarboxylation reaction, जहाँ पर सी ओ टू का रिमूव कराना होता है। ठीक है, एक बेसिक ऑक्साइड के होने की वजह से ये क्या बनाता है, ये एसिडिक ऑक्साइड के साथ रिएक्ट कर जाता है हाई टेम्परेचर पर। Calcium oxide plus S I O two gives calcium silicate, calcium oxide plus P four O ten gives calcium phosphate. इस्तेमाल की बात करें तो ये एक इंपॉर्टेंट प्राइमरी मटेरियल है सीमेंट के मैन्युफैक्चरिंग में और चीपेस्ट फॉर्म है अल्कली की। एक इंपॉर्टेंट प्राइमरी मटेरियल है इससे दी मैन्युफैक्चरिंग ऑफ सीमेंट और ख़ास बात यह है इसकी चीपेस्ट फॉर्म है अल्कली की।
इसमें डाल दो, मैं इसमें बनाऊँ निकाल के उसमें से।
इसका इस्तेमाल सोडियम कार्बोनेट के मैन्युफैक्चरिंग में भी किया जाता है। जब कास्टिक सोडा मतलब एन से सोडियम कार्बोनेट बनता है तो तब कैल्शियम ऑक्साइड का भी इस्तेमाल किया जाता है।
ऐसे बात तो मत मोबाइल में तो
It is employed in the purification of sugar and in the manufacturing of the dye stuff.
डाल दिया।
इस इसको शुगर के प्योरीफिकेशन में भी इस्तेमाल होता है और डाई स्टफ़ के मैन्युफैक्चरिंग में भी।
हम्म दो घंटे कहाँ था मोबाइल तो वो अभी बात कर रही मुझे याद है
अब बात करते हैं हम कैल्शियम हाइड्रोक्साइड की, जिसको स्लेक लाइम भी कहते हैं। स्लेक लाइम क्या होता है? कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड की प्रिपरेशन की बात करें तो कैल्शियम ऑक्साइड के अंदर वाटर डाल दो, calcium oxide plus H two O gives calcium hydroxide. ये भी क्या होता है? अमॉर्फस पाउडर होता है। क्रिस्टलाइन अभी तक हमने पढ़ा नहीं कैल्शियम की कोई भी फॉर्म, तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है जो कि वो भी कैसी है? वाइट अमॉर्फस पाउडर होती है, स्पेरिंगली सॉल्युबल होती है वाटर के अंदर।
अच्छा बंडोलू।
तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड भी कैसा है? वाइट अमॉर्फस पाउडर है और स्पेरिंगली भी सॉल्यू स्पेरिंगली सॉल्युबल होता है वाटर के अंदर। एक्वस सॉल्यूशन को कहते हैं लाइम वाटर और सस्पेंशन स्लेक लाइम को कहते हैं। जो स्लेक लाइम का सस्पेंशन होता है उसको कहते हैं मिल्क ऑफ लाइम। तो लाइम वाटर क्या होता है? एक्वस सॉल्यूशन होता है और मिल्क ऑफ लाइम क्या होता है? सस्पेंशन होता है, ठीक है। लाइम वाटर क्या होता है? एक्वस सॉल्यूशन होता है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का, और जो सस्पेंशन होता है स्लेक लाइम का उसको कहते हैं मिल्क ऑफ लाइम। जब कार्बन डाइऑक्साइड को पास कराया जाता है लाइम वाटर के अंदर तो उससे क्या होता है? मिल्की अपीयरेंस होने लगती है due to the formation of calcium carbonate. Carbon dioxide को जब पास कराया जाता है लाइम वाटर के अंदर तो उससे क्या हो जाता है? It turns milky due to the formation of calcium carbonate. Calcium hydroxide plus C O two gives calcium carbonate plus H two O. जब कार्बन डाइऑक्साइड को एक्सेस कार्बन डाइऑक्साइड एक्सेस में पास कराई जाती है तो प्रेसिपिटेट डिसॉल्व हो जाता है, जिससे बनता है calcium hydrogen carbonate. Calcium carbonate plus C O two plus H two O gives calcium hydrogen carbonate, ठीक है। यहाँ पर एक्सेस में अगर कार्बन डाइऑक्साइड डाली जाती है तो उससे प्रेसिपिटेट डिसॉल्व हो जाता है और कैल्शियम हाइड्रोजन कार्बोनेट बनता है। इस पॉइंट का इस्तेमाल होगा नेक्स्ट कैल्शियम कार्बोनेट में। यहाँ पर यहाँ पर एक्सेस ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड। तो यहाँ पर ध्यान रखना कि अगर एक्सेस में कार्बन डाइऑक्साइड को पास कराया जाता है तो उससे कैल्शियम हाइड्रोजन कार्बोनेट बन जाता है। अब बात करते हैं हम मिल्क ऑफ लाइम की। तो मिल्क ऑफ लाइम जब क्लोरीन के साथ रिएक्ट करता है तो उससे बनता है हाइपोक्लोराइड। हाइपोक्लोराइड क्या है? कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड। और ये क्या है? ब्लीचिंग पाउडर का कॉन्स्टिट्यूएंट है। Calcium hydroxide plus chlorine gives calcium chloride plus calcium oxychloride plus H two O. तो ये क्या है? ब्लीचिंग पाउडर है, calcium chloride plus calcium oxychloride. Uses की बात करें तो ये मोटर में इस्तेमाल होता है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का। मोटर क्या होता है? पेस्ट होता है जो that is use to fill the gap between the bricks. You have seen a paste और mixture that is use for the to fill the gap between the bricks and it is a building material. ठीक है, अब सेकंड पॉइंट की बात करते हैं तो ये वाइट वॉश की तरह इस्तेमाल होता है due to its disinfectant nature. White wash में भी होता है। It is use for glass making, tanning industry में और ब्लीचिंग पाउडर के प्रिपरेशन में, जैसे अभी पढ़ी हमने रिएक्शन, और शुगर के प्यूरिफिकेशन में। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप अच्छे से रिवाइज करें।